ये देखिए हमारे पास क्या है, ये है खरबूजा जो आधा हमने इस तरह से कट किया है और आधा हमने इस तरह से छील लिया है, उसका हमने छिलका भी हटा दिया है और हमने इसके बीज भी हटा दिए हैं। तो इतना हम लेंगे खरबूजा और यहाँ पर हम लेंगे दो केले। इसे बना रहे हैं हम बढ़िया सा Healthy Drink. तो अभी फ़िलहाल इनको हम रख देते हैं एक साइड में और हम लेंगे एक मिक्सी का जार और आप अपने स्वाद के मुताबिक आप ले लीजिएगा चीनी, जितनी आप चीनी मीठा पसंद करें तो आप मिक्सी के जार में रख दीजिएगा। हम यहाँ पर बहुत हल्की चीनी का इस्तेमाल करेंगे। और दो इलायची है तो इलायची का हम क्या करेंगे ना, हम इसका छिलका हटा लेंगे और इसको आप फेंकिएगा नहीं, इसको आप चाय में इस्तेमाल कर लीजिएगा, तो उससे भी बहुत अच्छा सा खुशबू आ जाती है इलायची की। तो इस तरह से हमने दाने डाल दिए हैं। और अब ये देखिए यहाँ पर हमारे पास इतने काजू, तो हम इतने काजू ले लेंगे। तो काजू से ना बहुत ही अच्छा सा हेल्दी भी बन जाता है और टेस्टी भी बहुत बनता है। तो इतनी सामान हमारी तीनों चीज़ें हो गई। आइए अब इसको हम एक बढ़िया सा पाउडर बना लेते हैं। तो इसको हम फटाफट मिक्सी में पीस लेते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया सा महीन पाउडर जो है इसका बनके तैयार हो गया है। तो आप भी इस तरह से रेडी कर लीजिएगा। अब हम क्या करेंगे, हमारे जो ये खरबूजे के पीसेज हैं ना, ये हम इसमें अब कट करके डाल देंगे। इस तरह का ड्रिंक जो है ना हेल्दी भी बहुत होता है और टेस्टी भी बहुत लगता है और ये झटपट बन जाता है, देर नहीं लगती है। तो आप अपनी आवश्यकता अनुसार इसमें फलों का इस्तेमाल कर लीजिएगा, कम ज़्यादा जितना आप पसंद करें। अब हम क्या करेंगे, ये हमारे केला है तो केले भी हम इसमें कट करके डाल देंगे। आप केवल खरबूजे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और ये देखिए हमारा थोड़ा सा केला जो है ना गड़बड़ है, तो इसको हम हटा देते हैं और अच्छा अच्छा केला ही हम इसमें इस्तेमाल करेंगे। तो बस अब ये जो केला है इसको भी हम इसमें कट करके डाल देंगे। बहुत जल्दी ये Healthy Drink बन जाता है, देर नहीं लगती है। अभी देखिए हमारा पूरा जार जो है ना, ये देखिए पूरा भर गया है, ये देखिए पूरा भर गया है।
अब ये देखिए हमारे पास है फ्रिज का बढ़िया सा ठंडा ठंडा दूध। तो आप इसमें अभी दूध डाल दीजिए। आप मलाई पसंद करें तो मलाई सहित डाल दीजिए, नहीं मलाई पसंद करते हैं तो मलाई मत डालिए। तो अभी हम फ़िलहाल थोड़ा दूध डालेंगे और इसको हम पीस लेते हैं, फिर बाद में हम दूध मिलाएंगे। आप चाहें तो आवश्यकता अनुसार थोड़ा पानी भी और डाल सकते हैं। तो चलिए अब इसको फटाफट हम पीस लेते हैं। अब ये देखिए हमने इसको इस तरह से पीस लिया है। तो अभी ये हमारा काफ़ी गाढ़ा गाढ़ा लग रहा है। तो इसको हम इस तरह से चेक कर लेंगे कि ज़्यादा गाढ़ा है कि कम गाढ़ा है। अगर कम गाढ़ा है तो आप इसको कुछ मत डालिए, बस इसी तरह से ग्लास में सर्व कर लीजिए। अभी देखिए थोड़ा सा गाढ़ा है तो इस समय अब आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल दें, चाहें तो थोड़ा सा और इसमें आप दूध ऐड कर लें। तो अब इसमें हम मलाई नहीं डालेंगे, अब केवल हम दूध दूध डाल देंगे और बस इसको हम एक बार और इसको पीस लेते हैं। अब इसको हमने दोबारा भी पीस लिया है और अब देखते हैं हमारी इसकी थिकनेस कैसी है। परफेक्ट कलर भी इसका अच्छा दिख रहा है और ये बढ़िया परफेक्ट रेडी हो गया है। इसमें आप चाहे तो आइस क्यूब भी डालकर थोड़ा सा पीस सकते हैं, लेकिन हमारा दूध क्या है ना, बहुत ठंडा था, फ्रिज का ठंडा ठंडा दूध था, तो इसलिए हमने अलग से इसमें आइस क्यूब नहीं डाली है। और ये देखिए हमारा बहुत ही हेल्दी और झटपट बनने वाला ड्रिंक Banana और Melon drink रेडी हो गया है। तो आप भी इस तरह से बनाइएगा और बताइएगा जो आज हमने बढ़िया सा healthy drink का जो तरीका बताया है आपको कैसा लगा है। तो मिलते हैं फिर इसी तरह की एक और अच्छी हेल्दी टेस्टी और बहुत ही इजी रेसिपी के साथ। तब तक see you, take care, bye bye.